Hello dear students, welcome to the YouTube channel Deft Education once again. तो स्टूडेंट्स आप सबका स्वागत है इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर। यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। काफी से स्टूडेंट्स के कमेंट आए दैट उनका जो फॉर्म है वो रिजेक्टेड शो हो रहा है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं आप कैसे चेक करेंगे that whether your form is accepted और रिजेक्टेड बाय द बोपी। यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं तो आपको सबसे पहले यहाँ पर NEET UG application form जहां पर है वहां पर आपको जाना है और इस पर आप देखिए क्या करेंगे, यहां पर आपको दिखाई दे रहा है एप्लीकेशन, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहां पर आपको एप्लीकेशन स्टेटस देखने को मिलेगा। यहां पर एप्लीकेशन स्टेटस में आपको सबसे पहले एप्लीकेशन नंबर, जो कि आप अपना नीट यूजी का जो आपका रोल नंबर है वही हम लिखेंगे। तो यहां पर मैं लिख दूंगा, तो यहां पर मैंने ये लिख दिया। अब इसके बाद द डेट ऑफ बर्थ जो है वो आपको अपनी यहां पर लिखनी है। तो यहां पर मैं एक स्टूडेंट का यहां पर आपको दिखा रहा हूं दैट किस तरीके से ये शो हो रहा है। तो आप थोड़ा वेट करें। तो अब मैं इसे सबमिट करूंगा, फिर आप यहां पर सबमिट कर लेंगे। और उसके बाद ये देखिए आपका एप्लीकेशन स्टेटस, यहां पर इस स्टूडेंट का जो एप्लीकेशन स्टेटस है फॉर्म चेक्ड नो, अभी तक आपकी फॉर्म चेक नहीं हुई है। एप्लीकेशन स्टेटस आपका रिजेक्टेड ही शो होगा। देखिए वो स्टूडेंट्स जिनकी फॉर्म अभी तक चेक नहीं हुई है तो वहां पर उन्हें यहां पर एप्लीकेशन स्टेटस रिजेक्टेड है। रिजेक्शन यानी कि रिमार्क, आपकी जो फॉर्म है उसे क्यों रिजेक्ट किया गया उसके पीछे कोई कारण यहां पर मेंशन होगा। देखिए अगर आपकी फॉर्म चेक्ड नहीं है तब आपको यहां पर यह रिजेक्टेड ही शो करेगा। जैसे ही आपकी फॉर्म चेक हो जाएगी तो आपको बोपी की तरफ से जो है मेल कर दी जाएगी दैट आपकी फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट कर दी गई है। या अगर कोई रिजेक्शन होती है तो वो चेक करने के बाद यहां पर रिमार्क भी लिखेंगे, साथ ही साथ मेल भी करेंगे दैट आपकी फॉर्म के अंदर ये जो है यानी कि कुछ गड़बड़ी है जिसकी वजह से आपकी फॉर्म को रिजेक्ट किया गया है। फॉर्म की रिजेक्ट तभी से आपने कोई डॉक्यूमेंट सीधी तरीके से अपलोड नहीं किया होगा, यही वजह होगी। अदरवाइज जो है आप यहां पर अगर आप देखें तो इस तरीके से आपको रिजेक्टेड शो हो रहा होगा और फॉर्म चेकड। मैं आपसे गुजारिश करता हूं दैट आप कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं प्लीज किस किस स्टूडेंट की जो है फॉर्म चेकड शो हो रही है या कौन कौन से स्टूडेंट्स है जिनकी फॉर्म अभी तक भी रिजेक्टेड शो हो रही है, बिकॉज कल जो है वो लास्ट डेट है। तो आप स्टूडेंट्स प्लीज जरूर बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर किस किस की फॉर्म यहां पर एक्सेप्टेड है और अगर किसी की रिजेक्टेड शो हुई है कौन सा रिमार्क दिया गया और कितने स्टूडेंट्स है जिनकी इस तरीके से शो हो रही है, ताकि हम इसका सोल्यूशन ढूंढें। साथ ही साथ मैंने कोशिश की थी दैट बोकी के बोपी के साथ कंटेक्ट करूं, बट अभी तक कंटेक्ट नंबर जो है वो कुछ ठीक मुझे नहीं लगे। बोपी जो है अभी तक रिस्पांस नहीं आया, तो होप करते हैं रिस्पांस आ जाएगा। और आप भी प्लीज़ आप अपने व्यूज शेयर करें उसके ऊपर कि हम क्या सोल्यूशन रखें इसके लिए, क्या हो सकता है ऐसे स्टूडेंट्स के लिए जिनकी फॉर्म अभी तक भी रिजेक्टेड शो हो रही है। तो जहां तक मुझे लगता है जैसे ही आपकी फॉर्म चेक्ड येस आएगा तो उसके बाद आपको सिंपली यहां पर रिमार्क आ जाएगा कि आपकी फॉर्म यानी कि रिजेक्टेड है या आपकी फॉर्म एक्सेप्टेड है। तो ये था वीडियो, आप जरूर कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं। Thanks for watching.